हे गाइस तो देखो आज हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 6.9 के सवालों को। और देखो इस प्रश्नावली के सवाल समझने से पहले हम लोग समझते हैं कि दो वक्रों के बीच प्रतिच्छेद जो कोण होता है वो क्या होता है, ठीक? क्योंकि देखो इस सवाल, इस प्रश्नावली जो आप पढ़ोगे तो वहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि दो वक्र दे दिया जाएगा और आपसे कहा जाएगा कि इन दोनों वक्रों के बीच हमें बताइए प्रतिच्छेद कोण कितना है, ठीक? तो इसको मतलब इस टाइप के सवाल लगाने से पहले हम लोग समझते हैं ना पहले कि होता क्या है एक्चुअल में जो प्रतिच्छेद कोण होता है, ठीक? तो ये सिंपल से आपको हम बता दें, पहले आपको हम चित्र बना बना के समझा देते हैं, फिर आपको हम बताते हैं कि प्रतिच्छेद कोण का सूत्र क्या होता है। आपको हम एक फार्मूला बता देंगे, उसी फार्मूला पर फिर आपको निकालना होगा, ठीक, प्रतिच्छेद कोण। तो सबसे पहले चित्र बनाकर समझ लेते हैं कि एक्चुअल में प्रतिच्छेद कोण होता क्या है, ठीक। तो देखो प्रतिच्छेद कोण यहाँ पर ये मान लेते हैं हमारा वाई अक्ष कोण है, मान नहीं लेते ये होता है, ठीक। तो यहाँ पर हमारा यक्स अक्ष हो गया। अब यहाँ पर मान लेते हैं हमारे पास दो वक्र है, ठीक, और कौन से वो दो, दो वक्र हैं वो हमें नहीं पता है। तो हम लोग यहाँ पर इस प्रकार से एक वक्र ये है और दूसरा वक्र हम लोग मान लेते हैं ये है, ठीक। तो ये दोनों वक्र एक दूसरे को इस पॉइंट पर यहाँ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, ठीक। अच्छा, प्रतिच्छेद का मतलब क्या होता है? प्रतिच्छेद का मतलब होता है जब कोई चीज किसी चीज को काटता है, काटने का मतलब जिस पॉइंट पर मतलब काटता है, पॉइंट मतलब जो बिंदु होता है, ठीक। देखो कहने का मतलब है जैसे कि मान लो एक लाइन ये हो गया, दूसरा लाइन मान लो हमारे पास ये हो गया, ठीक। ये दोनों लाइन है, ये दोनों लाइन इस, इस पॉइंट पर मतलब इस बिंदु पर एक दूसरे को काट रहे हैं। अगर इस पॉइंट पर, इस बिंदु पर एक दूसरे को काट रहे हैं तो ये जो बिंदु हमारा है, इस बिंदु को हम लोग बोलते हैं प्रतिच्छेद बिंदु, ठीक, प्रतिच्छेद बिंदु बोलते हैं। आई थिंक आप समझ पा रहे होंगे कि मतलब कि चाहे वो दो वक्र हो, वक्र का मतलब होता है ऐसे जो बने होते हैं ये हमारे वक्र होते हैं, सीधा सीधा जो होता है ये लाइन होता है, ठीक। तो ये जो हमारे वक्र होते हैं, ये दोनों वक्र मतलब कोई भी दो वक्र हो या दो लाइन हो, वो एक दूसरे को जिस पॉइंट पर काटते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिच्छेद बिंदु बोलते हैं। आई थिंक आप प्रतिच्छेद बिंदु समझ गए होंगे, ठीक। इसी तरीके से यहाँ पर दो वक्र हैं, इस पॉइंट पर जो काट रहे हैं, ये जो हमारा प्रतिच्छेद बिंदु है, ठीक, यही क्या है, प्रतिच्छेद बिंदु है यहाँ पर ये जो है, ठीक। अब स्पर्श रेखा क्या होता है, देखो जैसे कि मान लो हमारा ये एक वक्र है, ठीक, इस वक्र से कोई लाइन अगर इसको छू कर जा रही है तो इसको बोलते हैं हम लोग स्पर्श लाइन, यानी स्पर्श लाइन का मतलब स्पर्श रेखा बोलते हैं। और देखो कहने का मतलब है स्पर्श करने का मतलब होता है छूना, किसी चीज को छूना स्पर्श करने होता है, ठीक, स्पर्श मतलब छूना वही होता है। तो जब जैसे कि मान लो हमारा ये एक लाइन हो गया, ठीक, ये लाइन क्या है, ये हमारा एक वक्र हो गया, तो ये लाइन क्या है, इस वक्र को छू कर जा रही है, तो इस लाइन को हम लोग रे मतलब लाइन नहीं बोलेंगे, या रेखा जिसके हिंदी में बोलते हैं, तो हम लोग इसको रेखा नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे अब क्योंकि ये इसको छू कर जा रहा है इसलिए इसको बोलेंगे कि ये स्पर्श रेखा है, मतलब उसको स्पर्श करके जा रही है, तो इसका मतलब ये स्पर्श रेखा है। आई थिंक आप स्पर्श रेखा भी समझ गए होंगे। तो अब मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पर क्या होता है। देखो देखो ये हमारा वक्र हो गया। अब ये वाला जो हमारा वक्र है, इस वक्र पर हम लोग यहाँ पर एक खींचते हैं स्पर्श रेखा, ठीक। इस वक्र का स्पर्श रेखा मान लो हमने ऐसे खींच दिया, ठीक। और आ, हमारा ये जो दूसरा वक्र है, ठीक, इस वक्र पर हम लोग एक स्पर्श रेखा खींच लेते हैं इस प्रकार से। तो इस प्रकार से इन दोनों जो स्पर्श रेखा है, इन स्पर्श रेखा के बीच का ये जो कोण बन रहा है, ठीक, मतलब एक ये हमारा स्पर्श रेखा ये हो गया और दूसरा हमारा स्पर्श रेखा ये हो गया, तो इसके बीच का ये जो कोण बन रहा है, इस कोण को हम लोग यहाँ पर मान लेते हैं कि ये जो हमारा कोण है ये यहाँ पर थीटा है, ठीक। तो ये जो कोण होता है, इसी कोण को हम लोग बोलते हैं प्रतिच्छेद कोण। तो प्रतिच्छेद कोण क्या होता है? दो वक्र की जो स्पर्श रेखाएँ होती हैं, यानी जैसे कि मान लो आपसे कहा गया कि दो वक्र हैं, उन दोनों वक्र के बीच प्रतिच्छेद कोण ज्ञात कीजिए, तो उन दोनों वक्रों का जो स्पर्श रेखा होगा, उनके बीच में जो कोण होता है, उसे ही हम लोग स्पर्श, उसे हम लोग प्रतिच्छेद कोण कहते हैं। I hope आप समझ गए होंगे। कहने का मतलब है कि दो स्पर्श रेखाओं के बीच का जो कोण होता है वही हमारा प्रतिच्छेद कोण होता है। तो I think आप ये इसमें समझ गए होंगे। चलिए मैं आपको फार्मूला बता देता हूँ, एक सूत्र बता देता हूँ, उस सूत्र के बेस पर आप लोग सॉल्व सवाल को लगाएँगे, ठीक। तो यहाँ पर देखो, देखो यहाँ पर क्या होता है, tan थीटा होता है, और यहाँ पर ये जो थीटा है, यहाँ पर जो थीटा है वो हमारा ये थीटा है, ठीक। तो यहाँ पर tan थीटा बराबर में होता है मॉड ऑफ, ये जो एक लाइन होता है इसको हम लोग बोलते हैं मॉड, ठीक। तो mod of m one minus m two और बटे में वन प्लस में एम वन इंटू में एम टू, ठीक। ये होता है हमारा tan थीटा। अब अगर हमें यहाँ पर थीटा की वैल्यू चाहिए, ठीक, हमें प्रतिच्छेद कोण चाहिए यानी थीटा चाहिए हमें, तो थीटा चाहिए तो हम लोग सिर्फ यहाँ पर थीटा को भेजेंगे, मतलब tan को थीटा यहाँ पे रह देंगे, रहने देंगे और tan को बराबर के उस पार भेज देंगे। तो जब tan को बराबर के उस पार भेजोगे तो बन जाएगा tan इनवर्स। ये जो यहाँ पर आ, घा, मतलब घात में जो माइनस एक लग जाता है इसको हम लोग बोलते हैं इनवर्स। तो tan इनवर्स और mod of minus m one minus m two हो जाएगा, प्लस में एम वन इंटू में एम टू हो जाएगा, ठीक। तो ये हमारा फार्मूला होता है, क्या होता है, थीटा का वैल्यू होता है, ठीक, प्रतिच्छेद कोण होता है। थीटा हमारा क्या है, प्रतिच्छेद कोण है। चलिए एक सवाल मैं आपको बताऊँगा ना अभी तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक, पूरा क्लियर। अगर मान लो आपको अभी कंफ्यूजन हुआ हो, हो रहा हो या हुआ हो, तो आपको सवाल लगाएँगे, आप तीन चार सवाल जब आप प्रैक्टिस करेंगे आप, आपको खुद आने लगेगा कि हाँ ऐसे ऐसे लगाना है, ठीक। तो बस होता है। चले अब इस प्रश्नावली के यानी प्रश्नावली 6.9 के सवाल को पढ़ते हैं, फिर उसके बाद ना मजा आएगा, ठीक। फिर तीन चार सवाल आप लोग सॉल्व करना, इसको पहले वीडियो को देखना ध्यान से, फिर उसके बाद कॉपी पेन लेकर अपना खुद सवाल सॉल्व करना, अपने मन से सॉल्व करना, पहले समझ लो फिर उसके बाद सॉल्व करना। जब आप तीन चार सवाल लगाएँगे तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा, तो कॉन्फिडेंस आने के बाद फिर आप किसी भी सवाल को लगा लेंगे, ठीक। तो क्योंकि बहुत आसान होते हैं लगाना, ठीक। तो चलिए फिर देखते हैं इस प्रश्नावली के सवाल को हम कैसे सॉल्व करें।
देखो ये हमारा सवाल नंबर एक है और सवाल नंबर एक यहाँ पे लिखा है कि वक्र है, मतलब दो वक्र दिए गए हैं, ये हमारा एक वक्र है और दूसरा वक्र हमारा ये, ठीक। अब सवाल में ये कहा गया है, सवाल में कहा गया है कि दो वक्र हैं और इस वक्र का मतलब पहले वक्र का हमारा जो समीकरण है वो है यक्स स्क्वायर बराबर में फोर ए वाई है और दूसरा वक्र है हमारा टू वाई स्क्वायर बराबर में ए एक्स है, ठीक। इसका आपको प्रतिच्छेद कोण ज्ञात करना है। अब प्रतिच्छेद कोण का सूत्र क्या होता है, तो फिर से मैं आपको याद दिला दूं, tan इनवर्स होता है और उसके बाद mod of m one minus m two और यहाँ पर बटे में हो जाएगा हमारा वन प्लस में एम वन इंटू में एम टू, ये होता है हमारा होता है। अब यहाँ पर ये जो m होता है ये हमारा प्रवणता होता है। अब प्रवणता क्या होता है, तो देखो प्रवणता क्या होता है, किसी भी वक्र का जो समीकरण दिया होता है उसको आप जब उसका अवकलन करोगे, ठीक, जब उसको आप अवकलन कर दोगे तो वही जो हमारा dy by D x होता है उसी को हम लोग m बोलते हैं, ठीक। अब यहाँ पर चूंकि दो यानी कि वक्र दिए गए हैं, मतलब दो समीकरण हैं, तो आपके दो प्रवणता निकलेंगे। एक तो निकलेगा इस मतलब इस समीकरण से एक निकलेगा हमारा dy by D x यानी प्रवणता निकलेगा, तो इसको बोल देंगे हम लोग m1, और यहाँ पर दूसरा इसका जो यानी कि प्रवणता निकलेगा, जो m की वैल्यू निकलेगा उसको हम लोग बोल देंगे m2। अच्छा m1 और m2 क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि दोनों अगर m ही बोलेंगे तो दोनों सेम हो जाएंगे, मतलब कौन किसका है समझ में नहीं आएगा, इसलिए इसको आ, मतलब कि जाहिर करने के लिए एक को m1 मान लेंगे, एक एक m को हम लोग m2 बोल देंगे, ठीक। I think आप समझ गए होंगे। तो फिर चलिए इसका अवकलन करते हैं और पहला हमारा है यक्स स्क्वायर बराबर में फोर ए वाई और दूसरा हमारा है यहाँ पर टू वाई स्क्वायर बराबर में ए एक्स है, ठीक। अच्छा देखो इसको यानी m निकालने के लिए आ, किसी भी प्रवणता को निकालने, किसी भी व, कोई भी वक्र हो उसका प्रवणता निकालने के लिए हमें सबसे पहले एक बिंदु पता होना चाहिए, तब हम उसका प्रवणता निकाल सकते हैं, यानी उस बिंदु पर हमें उस प्रवणता को निकाल सकते हैं। तो हमें एक बिंदु पता होना चाहिए, चूंकि सवाल में बिंदु दिया नहीं गया है, जब दिया नहीं गया है तो उसका बिंदु हम लोग सबसे पहले निकालेंगे, ठीक। बिंदु क्या होता है, बिंदु का मतलब होता है जो यक्स वाई की वैल्यू होता है, ठीक, यक्स कामा वाई, ये हमारा बिंदु होता है। तो यहाँ पर जो हमारा यक्स और वाई दिख रहा है, इस यानी इसकी वैल्यू सबसे हमें पता करना है कि यक्स के स्थान पर क्या है, वाई के स्थान पर क्या है, ठीक। अगर हमें पता चल जाएगा तो वही हमारा बिंदु हो जाएगा। फिर इस बिंदु पर हम लोग फिर m की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक। कोई भी प्रवणता निकालने के लिए हमें एक बिंदु चाहिए, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बिंदु निकालते हैं, ठीक। तो यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होना, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बिंदु निकालेंगे। तो यहाँ पर ऐसा करते हैं, चार वाई देखो गुणा में है ना यहाँ पर, तो अगर इसको हम लोग बराबर के उस पार भेजेंगे तो ये भाग में हो जाएगा, ठीक। तो सिंपल सा इधर एक्स स्क्वायर था, भाग में हो गया हमारा फोर ए हो गया, ठीक। अब यहाँ से अगर हम लोग y की वैल्यू निकालें तो यहाँ पर ऐसा करते हैं ना हम लोग, यहाँ पर ये जो y की वैल्यू है इसमें रख देते हैं, ठीक, इसमें। तो यहाँ पर हमारा कितना टू और y के स्थान पर सिर्फ सिर्फ हमें रखना है, ठीक, स्क्वायर लगा स्क्वायर लगा देंगे, बराबर में ए एक्स लिख देंगे। Y के स्थान पर क्या है, ये देखो वैल्यू मिला हमें यक्स स्क्वायर बटे में फोर ए मिला है, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा टू इंटू में इसका स्क्वायर करेंगे तो यक्स का घात चार हो जाएगा, क्योंकि देखो दो दुना कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और नीचे चार का वर्ग हो जाएगा सौ चौ चार चौक सोलह हो जाता है, ठीक, और ए स्क्वायर हो जाएगा बराबर में ए यक्स हो जाएगा, ठीक। अब देखो इसको इससे काटेंगे तो यहाँ पर आठ का नाम आठ हो जाएगा, आठ ए स्क्वायर को हम लोग तिर्यक गुणा कर देंगे, ठीक। जब तिर्यक गुणा कर देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स का घात चार बराबर में आठ ए स्क्वायर है और गुणे में ए यक्स हो जाएगा, ठीक। तो यानी कि ए ए देखो दो ए ये है, एक ये है, कितने ए हो गए, तीन हो गए, ठीक। तो इसका घात तीन हो जाएगा और यक्स हो जाएगा, ठीक। तो देखो आठ ए क्यूब जो है यक्स जो है इसको हम लोग बराबर के उस पार भेज देंगे तो ये बन जाएगा हमारा यक्स का घात चार माइनस में आठ ए क्यूब यक्स हो जाएगा बराबर में जीरो हो जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ इसमें भी यक्स मिल रहा है और इसमें भी यक्स मिल रहा है, तो जब दोनों में यक्स मिलता हो तो हम लोग यक्स को कामा ले लेते हैं, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा यक्स का घात चार है बराबर में आठ ए क्यूब यक्स है, तो आ, इसको बराबर के उस पार ले जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस में आठ ए क्यूब यक्स बराबर में जीरो हो गया, यक्स कामा ले लेंगे यहाँ पर तो ये हो जाएगा यक्स क्यूब माइनस में एक यक्स बाहर हो गया तो तीन यक्स अंदर बचे, उसके बाद माइनस में आठ ए क्यूब बचेगा, ठीक, क्योंकि यहाँ पर एक ही यक्स था जो कि बाहर मैंने उसको कर दिया, ठीक, तो वहां पर हो जाएगा कामा हो जाएगा, ठीक। तो देखो अगर हम लोग यक्स को यहाँ पर इतने पूरे को हम लोग बराबर के उस पार भेजें तो ये बन जाएगा हमारा यक्स बराबर में जीरो बटे में यक्स का घात तीन माइनस में आठ ए क्यूब हो जाएगा, ठीक। तो यानी कि देखो बराबर के नीचे, सॉरी अगर जीरो के यानी कि जीरो हो उसके बाद बटा में कुछ भी नीचे लिखा हो, अगर ऊपर जीरो लिखा है नीचे कुछ भी लिखा हो नहीं मतलब, ठीक, अगर नीचे वाले को ऊपर से भाग करोगे मतलब जीरो से भाग करोगे तो पक्का वो जीरो हो जाएगा, सिंपल से आंखें मूंद के आपको जीरो लिख देना, ठीक। तो इसके स्थान पर जाएगा हमारा जीरो, यानी कि यक्स बराबर आ गया हमारा जीरो आ गया, ठीक। अब मान लो यहाँ पर जस्ट वन सेकेंड, मान लो हम लोग यहाँ पर इसको नहीं भेज रहे हैं, ठीक, तो क्या हो जाएगा, मान लो कि हमने यहाँ पर इसको इधर नहीं भेजा, हमने यक्स को सिर्फ इधर भेज दिया, बराबर के उस पार भेज दिया, तब ये क्या हो जाएगा, तब ये हो जाएगा हमारा यक्स का घात तीन माइनस में आठ ए क्यूब बराबर में जीरो बटे में यक्स हो जाएगा, ठीक। फिर इसको भाग करेंगे जीरो हो जाएगा, तो यानी कि यक्स क्यूब बराबर में बराबर के उस पार भेजेंगे तो ये हो जाएगा आठ ए क्यूब हो जाएगा, ठीक। तो यानी कि आठ को हम लोग देखो आठ का अगर हम लोग गुणनखंड करें दो चौको आठ, दो दुन्ना चार, दो दो का नाम दो, दो का नाम दो, ठीक, ये हो गया दो का घात कितना, इसको तीन लिख सकते हैं, ठीक, कितने दो हैं, एक दो तीन, यानी दो का घात तीन लिख सकते हैं, ठीक। आठ को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं दो का घात तीन, तो हम लोग क्या करेंगे, यक्स का घात तीन बराबर में आठ के स्थान पर लिख देंगे दो का घात तीन, उसके बाद ए क्यूब है, दोनों का घात सेम है तो इसको हम लिख सकते हैं यक्स का घात बराबर में टू ए का क्यूब लिख सकते हैं, ठीक। तो क्यूब से क्यूब कैंसिल हो जाएगा, यक्स बराबर कितना आ जाएगा, टू ए आ जाएगा, ठीक। और y बराबर में सवाल में देखो यहाँ पर क्या था, ये हमारा y बराबर है, तो y बराबर में सवाल में है y बराबर में यक्स स्क्वायर बटे में फोर ए, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, यक्स की वैल्यू रखेंगे, तो जब यक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे हम लोग तो जीरो बटे में फोर ए हो जाएगा, भाग करेंगे जीरो हो जाएगा, ठीक। तो जब यक्स की वैल्यू हम लोग जीरो रखते हैं तो y की वैल्यू हमारा कितना मिल जाता है, जीरो मिल जाता है, ठीक। तब हमारा बिंदु क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास दो बिंदु हो जाएंगे, ठीक। एक जीरो कामा जीरो मिल जाएगा और दूसरा, दूसरा जब हम लोग यहाँ हमारा y बराबर में यक्स स्क्वायर बटे में फोर ए है, तो यहाँ पर यक्स के स्थान पर टू ए रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा टू ए का स्क्वायर हो जाएगा बटे में नीचे कितना है फोर ए है, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा दो दूना चार ए का स्क्वायर हो जाएगा बटे में फोर ए हो जाएगा, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, ए से ए कैंसिल हो जाएगा, तो y की वैल्यू कितना आ जाएगा, ए आ जाएगा, ठीक। तब हमारा बिंदु कितना हो जाएगा, जब हमने x के स्थान पर टू ए रखा तो हमारा y की वैल्यू a आ गया, ठीक। तो हमारा एक बिंदु ये हो जाएगा, दूसरा बिंदु ये हो जाएगा, ठीक। इन दोनों बिंदु पर हम लोग निकालेंगे जो हमारा एम वन और एम टू की वैल्यू निकालेंगे, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, अवकलन करेंगे। किसका अवकलन करेंगे, वो जो आपके पास दो वक्र दिए गए हैं, ठीक। एक वक्र है हमारा टू वाई स्क्वायर बराबर में यहाँ पर हमारा ए एक्स है और दूसरा वक्र है हमारा, दूसरा है एक्स स्क्वायर बराबर में फोर ए वाई है, ठीक। इसका हम लोग अवकलन करेंगे तो यक्स का हो जाएगा सिंपल सा टू यक्स हो जाएगा और फोर ए का हो जाएगा तो फोर ए मतलब कांस्टेंट हो जाएगा और वाई का हमारा सिंपल हो जाएगा d y by d x हो जाएगा, ठीक। अब हमें क्योंकि चाहिए यहाँ पर d y by d x की वैल्यू, तो चार ए को बराबर के उस पार भेज देंगे, इधर गुणा में है तो बराबर के उस पार चला जाएगा भाग में, ठीक। और भाग का मतलब होता है बटे में, तो हो जाएगा हमारा टू एक्स बटे में फोर ए हो जाएगा और यानी कि ये हमारा इसको हम लोग एम वन बोल सकते हैं, ठीक। उसके बाद यहाँ पर इसको यहाँ पर अवकलन करेंगे, दो दूना चार, दो आगे आ जाएगा और इसमें से एक घात घट जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर जाएगा d y by d x, क्योंकि वाई का अवकलन क्योंकि y का अवकलन d y by d x होता है, यहाँ पर एक कांस्टेंट है, एक्स का एक हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर सिंपल हो जाएगा हमारा d y by d x बराबर में फोर इधर कौन, कौन मतलब कि गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में, तो ए बटे में फोर वाई हो जाएगा, ठीक। तो ये हमारा एम टू हो जाएगा, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमारा d y by d x की इधर वैल्यू जो है इसकी वैल्यू निकालेंगे पहले जीरो कामा जीरो पर, ठीक। तो ऐसा करते हैं ना, हम लोग इसको यहाँ पर साफ साफ लिख देते हैं, जस्ट वन सेकेंड, ठीक। तो ये हमारा एम वन हो गया और ये हमारा एम टू हो गया। तो अब हम लोग यहाँ पर लिखते हैं सबसे पहले कि बिंदु जीरो कामा जीरो पर, ठीक। तो जीरो कामा जीरो पर प्रवणता, ठीक। तो प्रवणता यहाँ पर निकालेंगे तो एम वन कितना हो जाएगा, एम वन हमारे पास है ए है, ठीक। तो यहाँ पर आ, या फिर इसको हम d y by d x बोल सकते हैं। तो d y by d x की वैल्यू चाहिए जीरो कामा जीरो पर, तो हो जाएगा ए, ए बटे में फोर ए होता है तो फोर और ए के स्थान पर जीरो, तो यहाँ पर हो जाएगा पूरा जीरो, ये हो जाएगा हमारा इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक। क्यों इनफाइनाइट हो जाएगा, देखो D y by D x बराबर में ये आपका एम टू है, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा ए और बटे में ज़ीरो। देखो अगर ज़ीरो ऊपर हो, नीचे कुछ भी लिखा हो तो वो ज़ीरो हो जाता है, लेकिन अगर ज़ीरो नीचे हो, ऊपर कुछ भी हो तो वो सीधा इनफाइनाइट हो जाता है, क्योंकि ज़ीरो से देखो ज़ीरो भागे यहाँ पर ए करोगे तो देखो ज़ीरो शून्यम शून्य हो जाएगा, तो कहने का मतलब ज़ीरो फिर ए उतार आएगा फिर ज़ीरो हो जाएगा, तो कहने का मतलब ये कभी भी नहीं कटेगा। ज़ीरो से अगर किसी चीज को भाग करोगे तो वो कभी नहीं कटता है, जो कभी नहीं कटता उसको हम लोग बोलते हैं अनंत, ठीक। तो ये अनंत का चिन्ह होता है, ऐसे होता है, ठीक, उल्टा आठ की तरह अनंत का चिन्ह होता है। तो यानी dy by D x यानी जो हमारा एम वन एम टू की जो वैल्यू है वो कितना आ गया, अनंत आ गया। अनंत को हम लोग इसको एक बटा जीरो भी बोल सकते हैं, ठीक। तो एक बटा जीरो बोलो या ए बटे जीरो बोलो तो इसका मतलब अनंत ही हो जाएगा, ठीक। तो अनंत को हम लोग एक बटा जीरो भी लिख सकते हैं, ठीक। अगर हम लोग यहाँ पर निकालेंगे इसी तरीके से एम वन हमारा कितना हो जाएगा, तो देखो आ, देखो यहाँ पर जीरो कामा जीरो पॉइंट पर, ठीक, किस बिंदु पर, जीरो कामा जीरो पर, तो एम वन हमारा कितना हो जाएगा, एम वन बराबर में यहाँ पर एम वन हमारे पास है सवाल में टू एक्स बटे में टू ए वाई, ठीक। तो ये है टू एक्स बटे में फोर ए है, ठीक। जस्ट वन सेकंड देख लेते हैं, तो फोर ए है। अब यहाँ पर कितना हो जाएगा हमारा टू इंटू में यक्स के स्थान पर कितना है, जीरो है, बटे में फोर ए, तो यहाँ पर जाएगा हमारा ऊपर जीरो है तो जीरो पूरा हो जाएगा, ठीक। यानी कि एम वन आ गया हमारा जीरो और एम टू हमारा आ गया एक बटा जीरो, या फिर इसी चीज को आप इनफाइनाइट बोल सकते हो, ठीक। तो ये आ गया हमारा, तो एम वन और एम टू की वैल्यू हमें पता चल गया, तो हम लोग यहाँ से थीटा का वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक। तो थीटा बराबर निकालेंगे तो यहाँ पर आ, या फिर लिख सकते हैं टेन थीटा बराबर क्या होता है हमारा, mod of M one minus में एम टू बटे में वन प्लस में एम वन एम टू होता है, ठीक। तो ये होता है, तो यहाँ पर हम लोग इसकी वैल्यू रखेंगे तो हो जाएगा एम वन की वैल्यू कितना है हमारा, जीरो है, माइनस और यहाँ पर ये कितना है, इनफाइनाइट है, बटे में वन प्लस में जीरो इंटू में इनफाइनाइट, तो कुल मिलाकर ये पूरा इनफाइनाइट आ जाएगा, ठीक। तो यानी कि टेन थीटा बराबर कितना आ गया, इनफाइनाइट आ गया। अब बताओ टेन थीटा में टेन मतलब टेन में कितने अंश का मान यानी थीटा इनफाइनाइट होता है, तो टेन नब्बे का वैल्यू जो होता है वो होता है इनफाइनाइट, तो इनफाइनाइट के स्थान पर हम लोग टेन नब्बे लिख सकते हैं, ठीक। और नब्बे को हम लोग अगर पाई में चेंज करें तो 180 अंश, तो हम लोग किसको, सॉरी पाई बटे में 180 अंश से गुणा करना होता है, ठीक। तो pi sorry just one second इसको मिटा देते हैं। तो देखो यहाँ पर कितना हो जाएगा हमारा, आ, पाई बटे में 180 अंश से गुणा करते हैं, तो यहाँ पर नब्बे का नाम नब्बे, नब्बे दूना एक सौ अस्सी, ठीक, हो जाएगा टेन नब्बे के स्थान पर हम लोग पाई बाई टू लिख सकते हैं, ठीक। तो ये वाले टेन से ये वाला टेन कैंसिल हो जाएगा, तो थीटा इधर बचेगा और इधर बचेगा हमारा पाई बाई टू, ठीक। तो हमारा पहला आंसर आ गया, यानी पहला प्रतिच्छेद कोण आ गया थीटा बाई टू, किस बिंदु पर, जीरो कामा जीरो बिंदु पर। अब हमारे पास एक बिंदु और है, तो हमारे पास एक बिंदु और है, तो हमारे पास बिंदु क्या है, यहाँ पर लिखते हैं बिंदु, और बिंदु हमारा क्या है, टू ए कामा ए, ठीक। तो इस पॉइंट पर हम लोग निकालेंगे प्रवणता। तो जब इस पॉइंट पर निकालेंगे तो देखो m बराबर एम वन बराबर में हमारा क्या है, जस्ट वन सेकंड इसको मैं आपको दिखा देता हूँ। एम वन एम वन हमारा है टू एक्स बटे में फोर ए, टू एक्स बटे में फोर ए है और एम टू हमारे पास है ए बटे में, जस्ट वन सेकंड, तो ये है ए बटे में फोर वाई, ये है ए बटे में फोर वाई है, ठीक। तो अब हम लोग यहाँ पर सबसे पहले एम वन निकालेंगे, तो एम वन की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा टू इंटू यक्स के स्थान पर यहाँ पर कितना, ये हमारा यक्स हो गया, हमारा वाई हो गया, तो यक्स के स्थान पर हमें टू ए रखना है, ठीक, बटे में नीचे कितना है फोर ए है तो फोर ए हो जाएगा, ठीक। देखो दो दुन्ना कितना हो जाएगा, फोर ए हो जाएगा, बटे में फोर ए हो जाएगा, इसी से कैंसिल हो जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक। एम टू की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पर ए बटे में फोर और वाई के स्थान पर हमें ए रखना है, ठीक। तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा तो ऊपर हो जाएगा एक, नीचे हो जाएगा चार। तो देखो ये हमारा हो गया एम वन और एम टू हो गया, ठीक। अब हमें यहाँ पर थीटा की वैल्यू चाहिए तो tan थीटा बराबर में लिख देंगे कितना होता है एम वन माइनस में एम टू बटे में वन प्लस में एम वन इंटू में एम टू, ये होता है हमारा सूत्र, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एम वन, एम वन हमारे पास कितना है वन माइनस एम टू हमारे पास एक बटा चार आया, ठीक, बटे में वन प्लस में एक बटे में एक गुणे में एक बटा चार हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा सिंपल सा तिरिया गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा चार एक नम चार माइनस में वन बटे में चार हो जाएगा और बटे में नीचे कितना हो जाएगा चार एक नम चार प्लस में एक हो जाएगा बटे में चार हो जाएगा, ठीक। सिंपल से यहाँ पर आपको सिर्फ क्या करना है, हर बराबर कर लेना, ठीक। तो देखो जब बटा के नीचे बटा होता है तो क्या होता है, दूसरे नंबर वाला जो होता है वो चौथे नंबर से कट जाता है, ठीक। तो सिंपल से हमारा यहाँ पर कट जाएगा और यहाँ पर क्या बचेगा, ऊपर चार में से तीन एक घटाएँगे तीन बचेगा, नीचे चार एक पांच जाएगा, ठीक। तीन बटा पांच आ गया, यानी टेन थीटा बराबर आ गया तीन बटा पांच आ गया, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा टेन थीटा बराबर में तीन बटा पाँच हो गया। तो थीटा की वैल्यू चाहिए क्योंकि जो कोण होता है वो थीटा होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा टेन इनवर्स तीन बटा पाँच हो जाएगा, ठीक। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। आई होप आप समझ गए होंगे। वैसे तो देखो बहुत सिंपल सवाल होते हैं, थोड़ा से यहाँ पर आ, हो सकता है एक पेज का सवाल हो जाए, दो पेज का हो जाए सवाल, ठीक। लेकिन ये चीज आपको नहीं देखना है, बस आपको स्टेप देखना है। स्टेप क्या है, आपको दिया रहेगा इस तरीके से एक वक्र दिया रहेगा, उसके बाद दूसरा वक्र दिया जाएगा, आपसे पूछा जाएगा, बस इतना ही दिया जाएगा, दो वक्र का समीकरण दे दिया जाएगा और आपसे कहा जाएगा कि बताओ प्रतिच्छेद कोण क्या होता है, ठीक। इन दोनों के बीच का प्रतिच्छेद कोण ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले ये करना है कि आपको एक बिंदु निकाल लेना है। बिंदु क्यों निकालेंगे, क्योंकि भैया जो हमारा एम होता है वो क्या होता है, किसी न किसी बिंदु पर उसको निकाला जाता है। तो किस बिंदु पर आप उसको निकालोगे, एम वन की वैल्यू किस बिंदु पर निकालोगे, तो इस चीज को पता करने के लिए सबसे पहले हमें बिंदु चाहिए। तो सबसे पहले हम सवाल में क्या करेंगे, क्या जब भी हमें सवाल ऐसे मिलेगा बिंदु अगर नहीं दिया है तो सबसे पहले दोनों को आपस में सॉल्व करेंगे ताकि हमें एक बिंदु मिल जाए। फिर उस बिंदु पर हम लोग क्या करेंगे, प्रवणता निकालेंगे, ठीक।
प्रवणता, प्रवणता जो हमारा m होता है, ठीक, तो m1 और m2 की वैल्यू निकालेंगे, ठीक, तो फाइंड करेंगे। उसके बाद तीसरे नंबर फिर क्या करना है आपको, क्या करना है, फिर आपको सूत्र में रख देना, ठीक, चाहे आप tan बराबर में m1 one minus M two बटे में वन प्लस में m one into M two, चाहे आप इसके स्थान पर रखो या फिर आप सीधा डायरेक्ट डायरेक्ट रख सकते हो थीटा बराबर में theta sorry just one second, देखो चाहो तो आप यहाँ पर थीटा बराबर डायरेक्ट रख सकते हो, तो थीटा बराबर कितना रखना है, अगर आ, रखना है तो tan inverse M one minus M two और बटे में वन प्लस में एम वन इंटू में एम टू, ठीक, समझ गए ना। चाहे आप जैसे निकालो, बस थीटा की वैल्यू निकालना है, ठीक। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे, ये तीन स्टेप में आपका सवाल पूरा हो जाएगा, ठीक। और बस ये तीन स्टेप याद रखना है कि सबसे पहले आपको करना क्या है, इस तरीके से आपको एक सवाल दिया जाएगा और उस सवाल में करना क्या है, दो वक्र का है तो दोनों वक्र का सबसे पहले आपस में सॉल्व करके एक बिंदु निकाल लेना है, उस बिंदु पर फिर हमें प्रवणता निकालना है, प्रवणता की वैल्यू हमें सूत्र पर रख देना है, जो सूत्र होता है दोनों के बीच का कोण वाला जो सूत्र होता है, इस पे जैसे रखोगे तैसे आपका आंसर आ जाएगा, ठीक। सॉल्व कर लेना है, सिंपल सा आ जाएगा आंसर, ठीक। चलिए हम लोग सवाल नंबर दूसरा देखते हैं, आई थिंक आप समझ गए होंगे, ठीक। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर दो है और सवाल नंबर दो क्या कहता है, ये कहता है कि एक वक्र हमारा ये हो गया, दूसरा वक्र हमारा ये हो गया, इसका आपको प्रतिच्छेद कोण ज्ञात करना है। इसमें भी सिंपल से वैसे ही करना है। अब देखो कैसे करना है, सबसे पहले हमें बिंदु निकालना है ना, तो सबसे पहले बिंदु कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, y बराबर में यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, ठीक, और इधर y बराबर में कितना है हमारा, x का घात तीन है। सिंपल हम लोग y बराबर यहाँ पर देखते हो ना एक्स स्क्वायर है, तो इस अगर y के बराबर एक्स स्क्वायर है तो इसका मतलब ये हुआ कि y के स्थान पर आप एक्स स्क्वायर रख सकते हो, ठीक, जब भी जरूरत पड़े। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, इस y के स्थान पर फिर एक्स स्क्वायर रख देना, क्योंकि इसके स्थान पर हम लिख सकते हैं, ठीक। तो हम लोग यहाँ पर इसके स्थान पर एक्स स्क्वायर लिख दिए, बराबर में एक्स का क्यूब है तो इसको क्यूब लिख देंगे। अब यहाँ पर ये स्क्वायर जो है इसको हम लोग बराबर के उस पार भेज देंगे, मतलब इधर भेज देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा एक्स का घात तीन माइनस में हो जाएगा एक्स का घात दो, ठीक, बराबर जीरो हो जाएगा। अच्छा इधर माइनस में क्यों हो गया, क्योंकि इधर प्लस में है ना, इधर आ जाएगा फिर माइनस में, तो हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों में यक्स स्क्वायर कामा ले लेंगे, तो यक्स स्क्वायर जब कामा ले लिया तो यहाँ पर देखो जितना हम लोग कामा लेते हैं वो आगे भाग जाता है, ठीक। तो जस्ट वन सेकेंड, तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर हमने इसे इतना कामा ले लिया तो यहाँ पर तीन, मतलब तीन यक्स थे, दो यक्स तो बाहर हो गए, तो यहाँ पर कितना एक यक्स बचेगा माइनस, यहाँ पर दोनों यक्स बाहर हो गए तो यहाँ पर सिर्फ एक बचेगा, ठीक, बराबर में जीरो हो जाएगा। तो अगर हम लोग इस, इसमें भी वही चीज होगा, अगर हम लोग इतने को इधर भेजेंगे तो फिर यक्स स्क्वायर बराबर में जीरो, यानी यक्स बराबर में जीरो हो जाएगा, ठीक। अगर हम लोग यक्स यक्स स्क्वायर को उसी बराबर के उस पर भेजें तो ये हो जाएगा हमारा यक्स माइनस वन बराबर में जीरो हो जाएगा, ठीक, तो यक्स बराबर में एक आ जाएगा, समझ गए ना। तो यक्स की वैल्यू दो आ गए। अब अगर हम लोग यक्स बराबर जीरो रखते हैं तो चेक करते हैं कि y की वैल्यू कितना हो जाएगा, तो y बराबर हमारा कितना है, यक्स स्क्वायर है, तो y वाई में यहाँ पर एक्स के स्थान ज़ीरो रखेंगे, स्क्वायर लगाएँगे तो हमारा सिंपल ज़ीरो हो जाएगा, ठीक। तो यानी यक्स, जब यक्स का वैल्यू हमने ज़ीरो रखा तो वाई का वैल्यू भी ज़ीरो आ गया, तो हमारा ये एक बिंदु बन जाएगा क्योंकि यक्स कामा वाई होता है, तो बिंदु कितना हो जाएगा हमारा ज़ीरो कामा ज़ीरो हो जाएगा। अब अगर मान लो हमने यक्स के स्थान पर एक रखा तो वाई के स्थान पर अगर रखेंगे तो यहाँ पर जाएगा हमारा कितना हो जाएगा वाई का नाम वाई हो जाएगा, ठीक। तो यक्स के स्थान पर एक रखने पर वाई के वैल्यू भी हमारा एक आ गया, ठीक। तो वन कामा एक वन आ गया, तो ये हमारा बिंदु हो जाएगा। अब देखो हमें बिंदु पता चल गया ना, अब हम लोग यहाँ पर निकालेंगे आ, सबसे पहले निकालेंगे अब प्रवणता निकालेंगे, और प्रवणता निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें dy by D x चाहिए, ठीक। तो हम लोग यहाँ पर y बराबर में यक्स स्क्वायर है और इधर हमारा y बराबर में क्या है, यक्स का घात तीन है, ठीक। तो यहाँ पर जाएगा हमारा dy by D x बराबर में यक्स स्क्वायर का हो जाएगा हमारा सिंपल सा टू यक्स हो जाएगा, ठीक। और इधर हो जाएगा dy by D x बराबर में यक्स का घात तीन है तो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। इसका अवकलन हो जाएगा। आई थिंक अवकलन बहुत सरल है, ये तो आपको आता ही होगा, तो इसको क्या बताएँ, ठीक। देखो बताने का मतलब ये हुआ कि जो घात होता है वो आगे आ जाता है और इसके घात में से एक घटा देते हैं, ठीक। तो देखो तीन आगे आ गया, एक घात घटा दिया तो यक्स स्क्वायर हो गया इसमें, ठीक, सिंपल सा। ये हमारा m1 हो जाएगा, इसको हम लोग m2 बोल देंगे क्योंकि जो dy by D x होता है वही हमारा m होता है। अब इसको, अब यहाँ पर दो m हो जाएँगे तो दोनों में अंतर नहीं समझ में आएगा कौन किस वक्र का है, ठीक, प्रवणता, इस वजह से इसको हम लोग m1 और m2 बोल देते हैं। अच्छा, अब यहाँ पर इसको वैल्यू हम लोग निकालेंगे, सबसे पहले यहाँ पर निकालेंगे बिंदु जीरो कामा जीरो पर, तो बिंदु जीरो कामा जीरो पर प्रवणता निकालेंगे दोनों का। तो यहाँ पर इस बिंदु पर m1 बराबर कितना हो जाएगा, यानी कि टू और यक्स के स्थान जीरो रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, यानी m1 zero आ गया। इसी तरीके से m2 देखेंगे तो m2 कितना हो जाएगा, टू इंटू में यहाँ पर थ्री है, ठीक। तो थ्री इंटू में जीरो रखेंगे एक्स के स्थान पर तो यहाँ पर सिंपल सा जीरो हो जाएगा, ठीक। यानी m1 और m2 की वैल्यू, m2 की वैल्यू कितना आ गया, जीरो आ गया, ठीक। अगर जीरो का, अब जीरो का मान जीरो पर हम लोग निकाल लेते हैं, यानी कि प्रतिच्छेद बिंदु हो गया, ठीक। तो यहाँ पर प्रतिच्छेद कोण निकालेंगे तो tan थीटा बराबर में m1 होता है माइनस में m2 होता है बटे में वन प्लस में m1 इंटू में m2 होता है, ठीक। तो ये होता है, इसकी वैल्यू रखेंगे हम लोग यहाँ पर, तो m1 की वैल्यू कितना है, जीरो माइनस जीरो बटे में वन प्लस में जीरो इंटू में जीरो, तो ये कि सिंपल से कितना हो जाएगा, जीरो बटे में और एक में जीरो जोड़ेंगे एक ही हो जाएगा, तो यानी कि जीरो हो जाएगा, ठीक। अब देखो ये tan थीटा बराबर कितना आ गया, जीरो आ गया। अब tan में कितने अंश का मान जीरो होता है, तो जीरो अंश का मान जीरो होता है, ठीक। tan थीटा बराबर हो जाएगा जीरो अंश हो जाएगा, ठीक। इसके स्थान मतलब जीरो अंश लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर इसके स्थान पर जीरो ही होता है, तो लिख सकते हैं इसको एक दूसरे के स्थान पर, ठीक।
अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, जस्ट वन सेकंड, तो यहाँ पर देखो टेन, सॉरी इसको नहीं लिखना अब, तो यहाँ पर देखो जीरो, सॉरी टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, तो थीटा यहाँ पर बचेगा, इधर जीरो अंश बचेगा, ठीक। तो यहाँ पर जब टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, ठीक, तो यानी इन दोनों के बीच का जो प्रतिच्छेद कोण आ गया वो जीरो कामा जीरो पर आ गया जीरो, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर हमारे पास एक बिंदु और है एक कामा एक, तो उस बिंदु पर निकालते हैं यहाँ पर इसका, या इन दोनों के बीच का प्रतिच्छेद कोण, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा, देखो आ, निकालेंगे अब हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर लिखेंगे बिंदु एक कामा एक पर प्रवणता, तो इस पर अगर प्रवणता निकालेंगे तो यहाँ पर एम वन बराबर में टू एक्स है, देखो एम वन इधर लिख देते हैं, एम वन बराबर में टू एक्स है और एम टू बराबर में है थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक। तो यहाँ पर यक्स के स्थान पर हम लोग क्या लिखेंगे, एक लिखेंगे, तो यहाँ पर एक हो जाएगा, दो का नाम दो हो जाएगा, तो अब एम टू की वैल्यू निकालेंगे तो तीन हो जाएगा, यक्स के स्थान पर एक रखेंगे स्क्वायर हो जाएगा, तीन का नाम तीन हो जाएगा, ठीक। यानी एम वन और एम टू की वैल्यू हमें मिल गया दो और तीन हो गया, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर निकालेंगे टेन थीटा, तो टेन थीटा में थीटा की वैल्यू निकालना है, तो टेन थीटा में क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा M one minus M two बटे में वन प्लस में एम वन एम टू होता है, ठीक। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा एम, एम का वैल्यू कितना हो जाएगा, एम वन दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, बटे में वन प्लस में दो इंटू में थ्री हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा, आ, इसमें से आ, मतलब दो में से तीन घटाएंगे तो माइनस एक आ जाएगा, बटे में हो जाएगा हमारा वन प्लस में तीन दूना छः हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा मॉड ऑफ इतना हो जाएगा। तो टेन थीटा बराबर में कितना आ गया, ये आ गया माइनस एक बटे में छः एक सात हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर देखो मॉड के अंदर कोई भी संख्या अगर माइनस में होती है तो मॉड के बाहर जब उसको हम लोग लाते हैं तो वो क्या होता है, प्लस में हो जाता है, बस, ठीक। मॉड का बस इतना ही मतलब होता है। तो मॉड का मतलब होता है कि जब कभी भी मॉड के अंदर कोई संख्या होती है उसको हम लोग बाहर कर देते हैं, यानी मॉड हटा देते हैं, तो वो प्लस हो जाता है, ठीक, ऑटोमेटिक। और, और मॉड का कोई काम नहीं होता है, यहाँ पर सिर्फ माइनस को प्लस करने के लिए होता है, ठीक। तो ये यहाँ पर हो जाएगा हमारा सिंपल सा, तो इसके स्थान पर हो जाएगा हमारा एक बटा सात, ठीक। हमें थीटा की वैल्यू चाहिए तो टेन को उधर भेज देंगे तो हो जाएगा टेन इनवर्स एक बटा सात हो जाएगा, ठीक। तो भाई बस यही हमारा हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो I hope आप समझ गए होंगे, इस तरीके से आपको प्रतिच्छेद कोण निकालना होता है, ठीक। तो अब इसके बाद जो सवाल होंगे वो आपको हम अगले वीडियो में बता देंगे। I hope आप समझ गए होंगे। सो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हुआ है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता देना, और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इस तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं। सो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and so again in next video.